Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे फ्लूका-150 टैबलेट के बारे में। तो हम सीखेंगे ये टैबलेट के BASIC USE के बारे में, जानेंगे उसका Dose क्या होता है, सीखेंगे उसके Side effect, warning and contraindications को डिटेल में, और जानेंगे कि फ्लूका-150 टैबलेट का सही उपयोग हम कैसे करें। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, दवाइयों के Use क्या होते हैं, उनके Dose, Side effect, warning and contraindications को एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS की ऐप पर। तो अभी डाउनलोड करें PHARMAROCKS और सीखें मेडिसिन कोर्स के बारे में। साथ ही करें हमारा सेकंड चैनल सब्सक्राइब की, जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन के वहाँ पे अलग-अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को आप देख पाएंगे, वो भी अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ हिंदी में। तो अभी सब्सक्राइब करें सेकंड चैनल, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब समझते हैं फ्लूका-150 टैबलेट के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम antifungal medications कहते हैं। और ये मेडिकेशन क्या करती है, जो फूग होती है उसके कारण जो फंगल इन्फेक्शन होता है तो उसकी ग्रोथ को जो है वो कम कर देती है, कि जिससे, अ, फंगल इन्फेक्शन का जो है वो इलाज होता है। और इसके अंदर जो सॉल्ट कंपोजिशन की हम बात करें तो वो है Fluconazole, और 150 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में ये टैबलेट के अंदर Fluconazole जो है वो प्रेजेंट है। अब बात करें उसके मैन्युफैक्चर तो सिप्ला फार्मास्यूटिकल्स उसके मैन्युफैक्चर है। आगे जानते हैं Fluconazole के बारे में। तो Fluconazole एक antifungal medication की जैसे फ्लूका-150 करके टैबलेट्स डिज़ाइन करता है सिप्ला, ऐसे ही एफडीसी का जोकॉन करके भी टैबलेट आते हैं कि जो एक इक्विवेलेंट प्रोडक्ट है फ्लूका-150 का, कि जिसके अंदर भी Fluconazole ही है और 150 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में अवेलेबल। तो ये एक फंगल इन्फेक्शन में इलाज में, अ, यूज़ होने वाली दवाई है कि जिसको ट्राइएजोल Antifungal Drug कहते हैं। और, अ, सिस्टमिक इफेक्ट होती है उसके बॉडी के ऊपर, और जो यीस्ट के कारण होने वाले फंगल इन्फेक्शन को भी ये मेडिकेशन ट्रीट करती है, और जो फंगस की ग्रोथ होती है उसको स्टॉप कर देती है, जिससे ये मेडिकेशन लेने के बाद आपका फंगल इन्फेक्शन जो है वो ठीक होता है। तो जो कंटेनर अब लेबल की हम स्टडी करें तो लेबल आप देखो और उसका पैकिंग देखो तो एक टैबलेट जो है वो अवेलेबल होता है कि एक ही टैबलेट यहाँ पे आप ये ब्लिस्टर के अंदर देखेंगे कि वंस ओनली, एक ही टैबलेट जो है वो पैकिंग के अंदर रहती है। और उसके पीछे का जो डिटेल लेबल देखें तो यहाँ पे लिखा है कि Fluconazole टैबलेट्स इंडियन फार्माकोपिया के स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग टू उसको बनाए जाते हैं। फिर 150 मिलीग्राम की जो है उसकी स्ट्रेंथ यहाँ पे आप देख सकते हैं। फिर और स्टोरेज कंडीशन लिखी है लेबल के ऊपर कि कूल और ड्राई प्लेस पे आपको उसको स्टोर करना है। और रिटेल में जब आप बेचते हैं तो प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही उसको बेचना है because ये प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है और ये अनकोटेड टैबलेट है, उनके ऊपर कोई भी कोटिंग नहीं किया होता और एक टैबलेट के अंदर Fluconazole रहता है 150 मिलीग्राम जितना। तो यहाँ पे ख़ास उसकी Warnings भी लिखी है ये टैबलेट्स के ऊपर कि उसका जो बॉक्स होता है उसके ऊपर ख़ास उसकी वार्निंग छपी हुई होती है कि आपको लेना है डायरेक्शन के अकॉर्डिंग टू आपके फिजिशियन या फिर आपके डॉक्टर या फिर आपके फार्मासिस्ट के सलाह के अकॉर्डिंग टू ही आपको ये मेडिकेशन जो है वो लेनी होती है। और जब भी आप उसको रिटेल में बेचते हैं तो ज़रूरी है कि आप बिना प्रिस्क्रिप्शन उसको ना बेचें because ये एक प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है। तो ये हो गई उसकी लेबल की स्टडी। अब जानते हैं आगे ये टैबलेट्स के यूजेस के बारे में तो कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस में Fluconazole के जो ये टैबलेट है वो यूज़ किए जाते हैं। तो सिंगल Dose रहता है एक वीक के अंदर की जो उसके Dose की हम बात करें तो पेशेंट जो है वो वीक में एक बार उसको खाता है और कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस तो एक से जो fungal infections होता है उसको ट्रीट करने के लिए, फिर वजाइनल कैंडिडाइटिस की कंडीशन की जो जो कैंडिडा अल्बिकेंस करके जो फूग होती है उसके कारण जो वजाइनल यीस्ट इन्फेक्शन होता है उसके इलाज में, फिर जो यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन होता है उसमें भी और रिस्पॉन्सिबल है समझो कि कैंडिडा स्पीसीज रिस्पॉन्सिबल है कि फूग के कारण आपको यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हुआ है तो उसके इलाज में भी ये टैबलेट यूज़ की जाती है। फिर क्रिप्टोकोकल मेनिनजाइटिस की जो एक टाइप का फंगल इन्फेक्शन है कि जो आपके मस्तिष्क के अंदर होता है, ब्रेन के अंदर होता है या फिर आपके स्पाइनल कॉर्ड के अंदर होता है, स्पेशली जो एड्स के जो पेशेंट होते हैं उनके अंदर, तो उनके इलाज में भी ये टैबलेट जो है वो यूज़ की जाती है कि इस तरह से आप देखो कि जो अलग अलग फंगल इन्फेक्शन स्किन पर होते हैं उसके इलाज में ये टैबलेट पेशेंट खा सकता है। फिर जो Tinea infections हम कहते हैं उसमें भी ये मेडिकेशन सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। तो टीनिया इन्फेक्शन में इस तरह से खासकर आप देखो तो क्यूटेनियस कैंडिडाइसिस की जो कंडीशंस होती है कि आपके स्किन के लेयर्स के ऊपर फंगल इन्फेक्शन हो रहा है, Ringworm जैसा हो रहा है, Athlete's foot की कंडीशन हो रही है, Jock itch का जो कंडीशन हो रहा है, Oral thrush या फिर Esophageal candidiasis, तो ये सभी ट्रीटमेंट सभी के ट्रीटमेंट में फ्लूका-150 के टैबलेट्स यूज़ किए जाते हैं। फिर जो कैंडिडाइसिस कि चाहे वो आपके ओरल कैविटी में हो रहा है या फिर आपके वजाइनल रीजन में हो रहा है, तो सभी को ट्रीट करता है ये फ्लूका-150 टैबलेट। फिर ब्लास्टोमाइकोसिस की यहाँ पे जो डायग्राम आप देख रहे हैं ऐसी कंडीशन हो रही है तो उसमें भी ये टैबलेट यूज़फुल साबित होते हैं। फिर कोकाइडियो डोमाइकोसिस की जो कंडीशन कि ये डायग्राम्स के अकॉर्डिंग टू, तो ऐसे फंगल इन्फेक्शन को भी ये ठीक करता है। फिर क्रिप्टोकोकोसिस, यहाँ पे आप देखो कि इस तरह से आपके फिंगर्स के ऊपर या फिर आपके बॉडी के ऊपर ऐसे इन्फेक्शंस हो रहे हैं, या फिर हिस्टोप्लाज्मोसिस की जो कंडीशन हम कहते हैं उसके इलाज में कि यहाँ पे आप जो देख रहे हैं इस टाइप का इन्फेक्शन आपके स्किन के ऊपर हुआ है, आपके बॉडी के पार्ट ऊपर, या फिर डर्मेटोफाइटोसिस किस तरह से जो Ringworm जैसे बनते हैं, या फिर आपके स्किन के ऊपर ऐसे फंगल इन्फेक्शन हो रहे हैं, या फिर पिटारियासिस वर्सी कॉलर की जो कंडीशन ये वाला जो है, तो ये सभी टाइप के अलग अलग फंगल इन्फेक्शन को फ्लूका-150 टैबलेट जो है वो ट्रीट करती है। अब उसके Dose की हम बात कर दे तो कंपनी जो ये बनाती है वो सिंगल Dose के लिए ही बनाती है। यहाँ पे आप देखो कि एक ही टैबलेट रहती है उसके पैकिंग के अंदर, तो उसका रीज़न ये है कि पेशेंट को ये 150 मिलीग्राम का ये जो टैबलेट है वो लेना है वीकली, कि वन टैबलेट लेनी होती है पर वीक, या फिर कई बार ट्रीटमेंट जो है वो सिंगल Dose से ही हो जाती है कि अगर आप एक ही बार ये टैबलेट खाते हैं तो भी आपका फंगल इन्फेक्शन ठीक हो जाए। तो एक वीक तक लेना होता है, मतलब कि वीक में एक ही लेना होता है और उसके बाद ऐसा लगे कि ट्रीटमेंट हो चुकी है, इन्फेक्शन ठीक हो गया है, तो दूसरे वीक ये मेडिकेशन लेने की ज़रूरत नहीं होती। तो सिर्फ एक टैबलेट पर वीक के तौर पे लिया जाता है, because ये कंपनी भी खास कर ये उसका ये जो ट्रीटमेंट है उसी के अकॉर्डिंग टू सिर्फ एक ही टैबलेट जो है वो देती है उसके ब्लिस्टर के अंदर, उसके पैकिंग के अंदर। तो कभी भी उसको हाई Dose में यूज़ ना करें और मैक्सिमम चार वीक तक ये टैबलेट जो है वो लेते हैं, वरना मिनिमम वीक में एक टैबलेट खाने से ही ट्रीटमेंट जो है वो आपकी हो जाती है। अब बात करें उसके प्रेगनेंसी के दौरान, तो जो फ्लूका-150 टैबलेट है वो प्रेगनेंसी के अंदर सिंगल Dose के तौर पे आप ले सकते हैं कि सिर्फ एक ही Dose लेना होता है और उससे आपका वजाइनल यीस्ट इन्फेक्शन अगर प्रेगनेंसी के दौरान हुआ है तो वो ठीक हो जाए। तो बट वो लेना होता है सिर्फ एक, ओनली वन, एक ही बार, ओनली वन। आगे बात करते हैं उसके मैकेनिज्म की कि फ्लूका-150 टैबलेट किस तरह से काम करती है। तो ये मेडिकेशन क्या करती है, जो फंगल के जो सेल मेम्ब्रेन होते हैं उसका जो ग्रोथ होता है उसको इनहिबिट कर देता है, उसकी जो सेल मेम्ब्रेन को डिस्ट्रॉय करने का काम करता है कि ये जो आप सेल वॉल देख रहे हैं या फिर सेल मेम्ब्रेन देख रहे हैं उसको डिस्ट्रॉय करता है। Because ये क्या करता है, सेल मेम्ब्रेन के लिए ज़रूरी जो अर्गोस्टेरॉल होता है उसके सिंथेसिस को इनहिबिट करता है। तो कैसे करता है, तो जो लैनोस्टेरॉल होता है वो और लैनोस्टेरॉल 14 अल्फा डीमिथाइलेज एंजाइम को यूज़ करके बनाता है ये अर्गोस्टेरॉल। बट जो मेडिकेशन है कि Fluconazole है या फिर क्लोट्राइमाजोल है या फिर कीटोकोनाजोल जैसे एंटीफंगल्स क्या करते हैं, आगे जाके ये जो एंजाइम है उसकी एक्टिविटी को कम्प्लीटली इनहिबिट कर देते हैं कि जिससे लैनोस्टेरॉल से अर्गोस्टेरॉल जो है वो नहीं बन पाता, और अर्गोस्टेरॉल नहीं होगा तो फंगल का सेल मेम्ब्रेन डेवलप नहीं होगा, और सेल मेम्ब्रेन नहीं बनेगी तो आगे जाके ये सेल जो है वो कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। तो इस तरह से आपकी ये मेडिकेशन फ्लूका-150 टैबलेट्स जो है वो काम करते हैं। अब उसके कुछ Side effects डिस्कस करें तो ये मेडिकेशन लेने के बाद कुछ लोगों को नॉजिया वॉमिटिंग मतलब कि और जी मचलता है, जी घबराता है और उसके बाद जो है वो उल्टी हो जाती है। एब्डोमिनल पेन जैसा वो फील करते हैं, मतलब कि पेट में दर्द, मतलब कि जो स्टमक डिस्कम्फर्ट की कंडीशन जो हम कहते हैं गैस्ट्रिक डिस्कम्फर्ट, तो वो होता है। कुछ लोगों को एलर्जिक रिएक्शंस के तौर पे स्किन के ऊपर रैशेस हो जाते हैं। कुछ लोग और सिर दर्द जैसा फील करते हैं, कुछ लोगों को डायरिया मतलब कि दस्त जैसा हो जाता है, या फिर कुछ लोग वीकनेस यानी कि थकान जैसा भी महसूस करते हैं ये मेडिकेशन को लेने के बाद। अब उसके कुछ कॉन्ट्राइंडिकेशंस देखें कि कौन से कंडीशन में आपको फ्लूका-150 टैबलेट यूज़ नहीं करने हैं। तो अगर आपके बॉडी के अंदर या फिर आपके ब्लड के अंदर मैग्नीशियम की मात्रा कम है, आप ऐसे पेशेंट हैं कि आपके बॉडी के अंदर मैग्नीशियम जो है वो बहुत ही कम है, तो वो लोग ये टैबलेट को जो है वो ना खाएं। सेकंड, मैग्नीशियम की तरह ही आपकी बॉडी के अंदर पोटेशियम कम है तो भी ये मेडिकेशन को यूज़ नहीं करनी है। फिर टॉर्सेड डी पॉइंट के आप पेशेंट हैं, मतलब कि एबनॉर्मल हार्ट रिदम के आप पेशेंट हैं, आपके हार्ट बीट्स इरेगुलर रहते हैं तो भी Fluconazole की टैबलेट को यूज़ ना करें। फिर प्रोलॉन्ग क्यूटी इंटरवल रहता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम के अंदर, मतलब कि आप एबनॉर्मल हार्ट रिदम के पेशेंट हैं, एबनॉर्मल रहता है ईकेजी जो क्यूटी चेंज रहता है जन्म से, तो वो पेशेंट भी उसको नहीं करें। इन शॉर्ट कि जिनको CVS cardiovascular system related problem है, हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो उन लोगों को ये मेडिकेशन नहीं खानी, क्योंकि इरेगुलर हार्ट बीट से आपके हार्ट की रिदम अच्छी नहीं है तो भी आपके लिए कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। फिर आपका LFT liver function test जो है वो काफ़ी एबनॉर्मल है, तो ऐसे लोग भी ये मेडिकेशन को ना खाएं। फिर प्रेगनेंसी के दौरान सिर्फ और सिर्फ सिंगल Dose ही लेना है, तो ये खास ध्यान रखें कि कई बार इसके हंड्रेड मिलीग्राम के भी टैबलेट होते हैं कि जो लोग दिन में एक खाते हैं, बट प्रेगनेंसी के दौरान सिर्फ और सिर्फ ये टैबलेट जो है वो ओनली वन के तौर पे ही यूज़ करनी है, सिंगल Dose के तौर पे। और अगर आपको किडनी डिसीज़ है और वो स्टेज थ्री ए के अंदर है तो भी ये मेडिकेशन को आप यूज़ ना करें। तो ये हो गए उसके कुछ वार्निंग। तो हमारे सेकंड चैनल को अभी सब्सक्राइब करें जिसका नाम है Hollywood to Hindi explain. Link मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी दी है, साथ ही कमेंट बॉक्स में भी आपको लिंक दे देता हूँ। तो ज़रूर से हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करें, मेडिसिन कोर्स एक्सेस करें PHARMAROCKS के ऐप ऊपर, सीखे दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक, वो भी काफ़ी सरल भाषा में अफोर्डेबल प्राइस के अंदर PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। तो कोई भी क्वेरी हो कोर्स रिलेटेड व्हाट्सएप करें 9016312020 पर, या फिर अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करिए, iPhone यूज़र है तो ऐप स्टोर से करिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर ये वाला हेल्पलाइन नंबर है जिस पे आप हमें व्हाट्सएप करके कोर्स के लिए लिंक पा सकते हैं। Good luck and all the best.